हे गाइस वेलकम बेक टूम आए चैनल तो जुटे चानल कैसे हैं आप सब आई हो कि आप से बच्छे होंगे और आज मैं आप लोगों के साथ ब्रेकफास्ट ट्नी की राइसे पर शेयर करें जा रही हूं इसे आप डौसा इडली उत्पम किसी भी ब्रेकफास्ट के साथ इसे बनाना स्टार्ट करते हैं अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक और शेयर करना ना भूले और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो सब्सक्राइब करके बेल आकन भी क्लिक कर दें तब से पहले हैं एक बड़ा चमच वर्जन को और गैस का फ्लेम है वह हम लो टू मीडियम पर रखेंगे अगरी के इसे मैं ने पांच मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट किया है पांच मिनट बाद अम इसमें एड कर देंगे पुदीना पता एक हैंडफुल और दस से बारा अड़ कर देंगे करी पता इसके बाद इसमे दो मिनट के लिए रोस्ट किया है इसके बाद पिसलिए और इसमे डाल दंगे भुना रूच चैन दो बड़े चमच कि इसमे अब दो से तीन चमच इसमे एक अट कर सकते हैं रहा चान इसमे डालकर हम इसमें करेंगे अधरिक्स कर लेंगे अश्य पर दुदीन दाल दीने अ छहां पर मैंने एक नीमू की साइस का इंडे लिया इसके बीज मैने निकाल दी है इसे टाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे про है कि इसे भी हम к एpir मों कुछ सेकंडस के लिए 60 करेंगे और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम रख देंगे ठंडा होने के लिए और ठंडा होने के बाद हम इसे ट्रांस्वर कर देंगे एक मिक्सिंग जार में इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक मुठी धनिया पत्ति और अब इसमें एट करेंगे थोड़ा सा पानी चटनी की अड़्यस्ट करने के लिए और अब हम एट करेंगे सॉल्ल टेस्के एक एक और इसे पीस लेंगे तो यह दिकी चटनी मैंने पीस लिए है यह दिकी बिल्कुल पॉफेक्ट है कंसिस्टनसी भी नहीं तो बहुत जादा गाड़ी है नहीं तो बहुत पतली है इसे हम ट्रांसफर कर देंगे एक बोल में और इसके बाद हम इस चटनी का तड़का रेडी करेंगे इसके लिए फि तीन सुखी लाल मिर्च और थोड़ा सा करी पत्ता इसे हम को सेकंड्स के लिए सौटे कर लेंगे इसका जुफले में वह मैंने लो पर रखा हुआ है और अब हम इस तड़के को चटनी के ऊपर डाल देंगे मिक्स कर देंगे इसे हम इसे हम परखाया चल्च ओ आप तक दो रखाल राग जबने लिए सब दीजम देख सकते हैं कि बहुत ही टेस्टी चट्ठी किए और बहुत ही सिम्पल सी रेसी और यहाँ आप पसंद आएगी और अगर आप इसे ट्राइ करें तो मुझे जरूर बताएं कि अपको में प्टेरो गाहिए